Hello everyone, welcome to the CUET channel of Adda247। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एग्जाम का डेट आ चुका है। मैम कौन सा टॉपिक मैम अभी भी हम लोग पढ़ लें जिससे हमारा एग्जाम क्रैक हो जाएगा? अभी तक ये क्वेश्चन आप लोग के माइंड में चल रहा होगा कि मैम हम लोग क्या पूरी बुक को दोबारा रिवाइज करें, मैम पेड बैच को दोबारा से पढ़े, मैम मॉक पेपर को इतने सारे करें। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स हैं, most important topic for CUET UG legal study. अगर आप लोग का सपना है बीएचयू और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एंट्री करना, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ लीजिए लास्ट दिन, so that you can easily crack your exam in the single and the first attempt. हम लोगों को हार्ड वर्क नहीं, स्मार्ट वर्क करना है। कंपटीशन एग्जाम है, कंपटीशन एग्जाम में एक जो एग्जामिनर होता है जानता है कि कौन सा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें से क्वेश्चंस भी आप लोग के बनते हैं। तो आज जो भी आप लोग को लीगल स्टडी में इंपॉर्टेंट टॉपिक शो किया जाएगा, इसको एट लास्ट पॉइंट में जरूर रिवाइज करिएगा। <coughs> सबसे पहला आप लोगों का है जुडिशरी। ये टॉपिक आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आप लोग को पढ़ाते वक्त ये भी बोला था कि जो आप लोगों का CUET का क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी बुक है, इसमें आप लोगों को बेसिकली 60% आप लोगों का कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है जिस पे आप लोगों को फोकस करना है। तो सबसे पहले जो जुडिशरी का पोर्शन है जिसमें हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बारे में पढ़ना है। सुप्रीम कोर्ट में भी इसका क्या जुरिस्डिक्शन होता है, इसके असेंशियल पॉइंट्स क्या है, जजेस का अपॉइंटमेंट कैसे होता है, रिमूवल कैसे होता है, अटॉर्नी जनरल का फंक्शन क्या है, एडवोकेट जनरल का फंक्शन क्या है। तो ये आप लोगों के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जुडिशरी में that you people have to cover. तो एक बार जुडिशरी का जरूर से आप लोग यहाँ पे रिवाइज करके जाइएगा। The next one is class human rights, very important, क्योंकि इसमें आप लोग देख सकते हैं जो संविधान का जो दी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों का, that is preamble, fundamental right, fundamental duties and directive principle of state policy, जिसको पढ़ाने में एक सेमेस्टर लग जाता है आप लोगों के कॉलेज में। वही चीज़ आप लोगों का सिलेबस का पार्ट भी है ह्यूमन राइट्स का। तो ह्यूमन राइट्स के ये टॉपिक आप लोग ज़रूर याद करिएगा। और मैंने आप लोग को हमेशा से बोला है कि लीगल स्टडी में आप लोग को कोई सेक्शन और आर्टिकल्स नहीं याद करने हैं, लेकिन क्लास जो इसमें आप लोगों के आर्टिकल्स गिवन है, यानी कि जो आप लोगों का DPSP, fundamental right, fundamental duties, इन तीनों के आर्टिकल्स ज़रूर याद करिएगा, क्योंकि आप लोगों का जो एग्ज़ाम आता है, एग्ज़ाम में आप लोगों के मैच ऑफ द फॉलोइंग भी आता है, तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में आप लोगों के आर्टिकल्स का match of the following question आता है। पिछले साल के पेपर में भी ये चीज़ देखने को मिला था, इसीलिए आर्टिकल्स यहाँ के याद कर लीजिएगा। और ये जो टॉपिक्स बोले जा रहे हैं इसको फॉलो करिए क्लास, और एक्स्ट्रा कुछ भी आप लोग को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, टाइम कम है, do smart work. Okay, now the next one is class, आप देख सकते हैं इंटरनेशनल लॉ। कॉन्स्टी तो भाई हम लोगों के इंडिया की बात है, अंदर की बात है। अब हम लोग को इंटरनेशनल लेवल पे भी जो आप लोग का टॉपिक है कि इंट्रोडक्शन पहले आप लोगों का, then sources of international law, then international institution आप लोगों का क्या क्या है, इंटरनेशनल लॉ में आप लोग के जो डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस हैं, तो ये टॉपिक भी आप लोग का इंपॉर्टेंट है। देन इंटरनेशनल लॉ और डोमेस्टिक लॉ में क्या डिफरेंस होता है, ये टॉपिक एक बार ज़रूर से रिवाइज करके जाइएगा, क्योंकि आप एक लॉ कर रहे हैं। लॉ में आप लोग म्युनिसिपल लॉ तो बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे आप लोगों का क्या लॉ होता है इसको भी जानना आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम से पहले आप लोग ये टॉपिक्स भी ज़रूर से रिवाइज करके जाइएगा। जैसे आप लोगों के सिलेबस में पूरे सेवन टॉपिक्स है और एक टॉपिक आप लोग का लीगल मैक्सिम का है, लेकिन ये सब टॉपिक्स आप लोगों के दी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां पे क्वेश्चंस आप लोगों के ज्यादा पूछे जाते हैं। Okay, now the next one is class legal professional. Legal professional मैंने आपको इसलिए सेलेक्ट किया क्योंकि पिछले बार इसमें से एक पैराग्राफ का क्वेश्चन भी आया था और इसमें से काफी आप लोगों के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आए थे। तो एडवोकेट एक्ट आप लोग का इसमें है, bar council of India, lawyer और उनका प्रोफेशनल एथिक क्या होता है, ड्यूटीज क्या होते हैं एडवोकेट के, अपॉर्चुनिटीज क्या होती है लॉ ग्रेजुएट की, legal education in India, liberalisation of legal profession और वुमेन का क्या रोल होता है लीगल प्रोफेशन में। सो ये क्लास सिर्फ चार टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बढ़ाए हैं, क्योंकि देख ले सकते हैं आगे मैंने कुछ मेंशन नहीं किया है। सिर्फ judiciary, human right, international context और लीगल प्रोफेशन। आउट ऑफ सेवन आप लोग को ये चार टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज ही इसको रिवाइज कर लीजिए, जो हमने पेड क्लास में पढ़ा है या जो वाईटी सेशन में हम लोगों ने इसका क्लास किया था। जो बाकी चैप्टर्स हैं आप लोगों के, जैसे अगर मैं टॉपिक्स ऑफ लॉ की बात करूं तो उसमें जो आप लोग का कॉन्ट्रैक्ट है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, आईपीसी है, सीआरपीसी है, एविडेंस है, ये आप लोग कॉमन सेंस से भी क्वेश्चंस को कर सकते हैं, तो इसको आप लोग को पढ़ने की अभी हाल फिलहाल ज़रूरत नहीं है। रही बात लीगल मैक्सिम का, तो लीगल मैक्सिम आप लोगों को जो मैंने पहले दिया था सिर्फ उसको रिवाइज करिए, जितना रिवाइज है उतना आप लोग इजीली यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स हैं जो इस साल एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप लोगों का एग्ज़ाम सेंटर भी आ चुका है, किसी किसी का नहीं आया है, बट स्टिल Whatever topics I have highlighted in the slide, please focus and please focus on that topic and all the best from all the Adda team. और लीगल में फतेह आपको हासिल करना है BHU और AU, इसके अलावा मुझे और कोई कॉलेज नहीं मालूम है। तो जब सपने आप लोग के बड़े होंगे तो आप लोगों का सिलेक्शन भी बड़े कॉलेज में होगा।